जय माता दी, जय श्री महाकाल। नवरात्रि अष्टमी नवमी को हर मनोकामना होगी पूर्ण। आपके जीवन में आ रही सभी परेशानियां समाप्त हो जाएंगी। माता रानी का एक मात्र दो मिनट का छोटा सा उपाय जो आपके जीवन में आ रही समस्या समाप्त कर देगी, इसको आप ज़रूर करें। नवरात्रि के अष्टमी या नवमी या दोनों दिन आप इसे कर सकते हैं। किसी भी एक दिन करना चाहें एक दिन ही कर सकते हैं। आपके घर की सारी परेशानी माता जी के आशीर्वाद से समाप्त हो जाएगी और आपके घर में सुख शांति धन वैभव बढ़ता जाएगा और घर में किसी भी प्रकार की बीमारी नहीं होगी, वह समाप्त हो जाएगा, आमदनी बढ़ेगी। और यदि किसी के घर में कर्ज की समस्या है तो वह शीघ्र समाप्त हो जाएगा। यह बहुत ही छोटा सा उपाय है जिसे आप ध्यान से सुने, कागज़ कलम लेके बैठे हैं, आगे हम बताने जा रहे हैं। इस उपाय को करने के लिए आपको तीन आसान सामग्रियों को लेना है, जिसमें पान का पत्ता, पान का खड़ा पत्ता होना चाहिए और यदि हरा पत्ता मिल जाए तो ज़्यादा ठीक है, खड़ी खड़ा पत्ता होना चाहिए। हल्दी, पिसी हुई हल्दी, एक चम्मच हल्दी आप ले लें और इसको एक कटोरी में रख लें। पिसी हल्दी लेने के बाद आपको तीसरी सामग्री की आवश्यकता है, वो है केसर। केसर थोड़ी सी, एक चुटकी केसर आप बाज़ार से ले लें, उसको ला के पहले से रख लें। ये तीनों सामग्री लेने के बाद आप पान के पत्ते पर तीनों सामग्रियों को रखेंगे। तीनों सामग्री पान के पत्ते पर रखने के बाद आप माता जी के चरणों में माता जी का दुर्गा चालीसा पढ़ते हुए माँ के चरणों में इस पत्ते को चढ़ा देंगे। पत्ते के ऊपर हल्दी एक चम्मच, केसर थोड़ी सी रख के माता के चरणों में चढ़ाते हुए दुर्गा चालीसा का पाठ करते रहना है और चढ़ा देना है। फिर वहीं हाथ जोड़कर बैठकर माता जी से प्रार्थना करना है। अपने सभी कष्टों को दूर करने के लिए माता जी से प्रार्थना करना है। ये इस प्रकार करने के बाद आप चाहें तो दूसरे दिन भी, नवमी के दिन भी कर सकते हैं या सिर्फ अष्टमी के दिन कर लीजिए। किसी भी एक दिन करिएगा, माता जी प्रसन्न होंगी, आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी। उसके बाद आप उस सामग्री को माता जी के चरणों में पड़े रहने दीजिए। जिस दिन हवन होगा, हवन सामग्री का राख विभूति जिस दिन आप विसर्जित करने जाएंगे, इन सामग्रियों की भी उसी के साथ नदी में विसर्जित कर दीजिएगा। माँ दुर्गा आपका कल्याण करें। जय माता दी। कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें।
चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल का आइकन अवश्य दबाएं, जिससे हमारे नई वीडियो को आप आसानी से देख सकें। जय माता दी, जय श्री महाकाल।